चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। बखीरा पक्षी विहार बताइए कहाँ है उत्तर प्रदेश में? बखीरा पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है बताइए? संत कबीर नगर में। तो बखीरा पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित है। अगर बलिया की बात करें तो बलिया में है सुरहा ताल पक्षी विहार, ठीक है। और समरसपुर पक्षी विहार इंपॉर्टेंट है, रायबरेली में है। और पार्वती अरंगा पक्षी विहार है गोंडा में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? नवाबगंज पक्षी विहार, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। किस डिस्ट्रिक्ट में है उत्तर प्रदेश के? उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में। और कब की गई थी इसकी स्थापना? उन्नीस सौ चौरासी में। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम पाया जाता है? ये प्रश्न कई बार पूछा गया यूपी के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। ये यूरेनियम पाया गया है ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में जो है यूरेनियम के सीमित भंडार पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। अतरंजी खेड़ा उत्तर प्रदेश के एटा जिले में काली नदी के तट पर स्थित है। और दूसरा स्टेटमेंट है यहाँ से लोह प्रयोग, ठीक है, मतलब लोहे का प्रयोग, वृत्ताकार अग्निकुंड और धान की खेती के प्रमाण भी मिले हैं। क्या ये बात सत्य है? सत्य है, दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो अतरंजी खेड़ा उत्तर प्रदेश के एटा जिले में काली नदी के तट पर स्थित है। हुएनसांग इसे क्या बोलता था? हुएनसांग इसे कहता था पिलोशान। यहाँ से गैरिक मृदभांड संस्कृति से लेकर गुप्त काल तक के अवशेष मिले हैं। और यहाँ से लोहे के प्रयोग, वृत्ताकार अग्निकुंड और धान की खेती के भी प्रमाण मिले हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। परहरिया जनजाति उत्तर प्रदेश के किस जिले में निवास करती है? परहरिया जनजाति उत्तर प्रदेश के किस जिले में निवास करती है बताइए? सोनभद्र या पीलीभीत? सोनभद्र में। तो परहरिया जनजाति उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में निवास करती है, सीधे सीधे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। एक नृत्य है कर्मा लोक नृत्य, निम्नलिखित में से कहाँ से संबंधित है? उत्तर प्रदेश के ब्रज का है, पूर्वांचल का है, महोबा का है, सोनभद्र का है। कर्मा है मिर्जापुर सोनभद्र का, ठीक है, डी है इसका आंसर।
तो कर्मा लोक नृत्य का संबंध है मिर्जापुर सोनभद्र जिले से। और कर्मा लोक नृत्य कौन सी जनजाति करती है? खरवार जनजाति के द्वारा किया जाता है। पूर्वांचल के कुछ महत्वपूर्ण लोक नृत्य हैं यूपी में। एक है नटवरी नृत्य, धोबिया नृत्य और कटघोड़वा नृत्य। ये मैच करने के लिए पूछ लेते हैं। कटघोड़वा, नटवरी और धोबिया पूर्वांचल के। और ब्रज क्षेत्र के कौन कौन? झूला नृत्य, मयूर नृत्य और रास नृत्य। ये लोअर पीसीएस में कई बार पूछा गया, मयूर और रास। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में किस जनजाति द्वारा दीपावली को शोक के रूप में मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश की जो थारू जनजाति है वो दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। तो थारू जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। उर्दू को उत्तर प्रदेश राज्य की दूसरी भाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया था? 1989 में। तो उत्तर प्रदेश की प्रथम राजकीय भाषा जो है वो तो हिंदी है उन्नीस सौ सैंतालीस से, और दूसरी राजकीय भाषा कौन सी है? वो है उर्दू। कब से? 1989 से। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा सन। अब देखिए थोड़ा और जान लीजिए, इस राज्य की जो राजधानी थी उन्नीस सौ अट्ठावन तक आगरा रही, ठीक है। उसके बाद अठारह सौ अट्ठावन, सॉरी, अठारह सौ अट्ठावन तक आगरा रही और अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ इक्कीस तक इलाहाबाद रही, मतलब प्रयागराज वर्तमान का। और उसके बाद यानी उन्नीस सौ इक्कीस से अब तक क्या है? लखनऊ है। अब 9 नवंबर सन 2000 को आपको याद हो कि उत्तर प्रदेश से तेरह जिलों को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया था, उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। अमीर खुसरो ने निम्नलिखित में से किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई थी? खड़ी बोली के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई थी। तो अमीर खुसरो ने खड़ी बोली के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई। इनके बारे में अगर और, और जाने तो अमीर खुसरो का जन्म हुआ था बारह सौ तिरपन में उत्तर प्रदेश के एटा के पटियाली नामक कस्बे में गंगा नदी के किनारे, ठीक है, एटा में हुआ था, याद रखिएगा। वे मध्य एशिया की लाचन जाति के तुर्क सैफुद्दीन के पुत्र थे। लाचन जाति के ही तुर्क चंगेज खां के आक्रमण से पीड़ित होकर बलबन के राज्यकाल में वे शरणार्थी के रूप में भारत आकर बसे थे। अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना निम्नलिखित में से कब की गई थी? ये सीधे सीधे पूछ लेते हैं इस तरह के प्रश्न। कब की गई थी बताइए? उन्नीस सौ चौहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ चौरासी या उन्नीस सौ नब्बे?
उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी 1974 में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। ओबरा जल विद्युत केंद्र किस नदी पर बनाया गया है? ओबरा जल विद्युत केंद्र बनाया गया है रिहंद नदी पर। तो ओबरा जल विद्युत केंद्र जो है वो रिहंद नदी पर बनाया गया है और इस ताप विद्युत गृह की स्थापना पूर्व सोवियत संघ की सहायता से की गई थी। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर है? माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है बताइए। चंबल पर नहीं है, केन पर नहीं है, बेतवा या यमुना? बेतवा नदी पर। तो माता टीला भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। बेतवा नदी पर बने माता टीला बांध का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठावन में, और मध्य प्रदेश की सरकार से इसकी स्थापना की गई थी। यह बेतवा नदी पर उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में स्थित है, जहां पर यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं। अब माता टीला बांध से एक सौ तिरसठ दशमलव छः शून्य लाख घन मीटर पेयजल जो है वो उपलब्ध होता है और इस परियोजना से उत्तर प्रदेश का झांसी, जालौन, हमीरपुर और मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले लाभान्वित होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। निम्नलिखित नगरों में से कौन गंगा नदी के किनारे, गंगा नदी के दाहिने किनारे नहीं स्थित है? क्या ये सारे नगर गंगा नदी के किनारे हैं? बिल्कुल, ये सारे नगर गंगा नदी के किनारे हैं। कौन कौन दाहिने किनारे पर स्थित है? प्रयागराज या इलाहाबाद दाहिने किनारे पर है, कानपुर दाहिने किनारे पर, हरिद्वार दाहिने किनारे पर, वाराणसी नहीं है दाहिने किनारे पर। तो इनमें से जो है गंगा नदी के किनारे, गंगा नदी के दाहिने किनारे पर वाराणसी स्थित नहीं है, बाकी अन्य तीनों नगर गंगा नदी के दाहिने किनारे पर स्थित हैं। अब जितने भी नगर हैं उत्तर प्रदेश के, वो कौन कौन से नगर हैं उनको देख लेते हैं एक बार, जो गंगा नदी के किनारे बसे हैं। गढ़मुक्तेश्वर, कछला घाट, फतेहगढ़, बिल्लौर, बिठूर, कानपुर, उन्नाव, डलमऊ, श्रृंगेरपुर, इलाहाबाद या प्रयागराज, सिरसा, वाराणसी, गाजीपुर, बलिया का शेरपुर। ये प्रश्न बड़ा पूछा गया उत्तर प्रदेश के एग्जाम में, उत्तर प्रदेश को कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? इसका उत्तर है नौ। तो उत्तर प्रदेश को नौ शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, सीधे सीधे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः, देखिए मानसून तो वही रहा, दक्षिण पश्चिमी मानसून, सुंदर सा भारत।
तो ये बसा है यहाँ उत्तर प्रदेश। अब पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून का, दक्षिण पश्चिम मानसून का पूरा वही है, उसी तरह से वर्क करता है, ठीक है। मतलब जो उत्तर भारत में होगा वही यूपी में होगा, मतलब पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, पूर्व से पश्चिम की ओर मतलब कम होती जाती है। तो उत्तर प्रदेश में पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर जो है वर्षा की मात्रा सामान्यतः कम होती जाती है और पश्चिम से पूर्व की तरफ चलेंगे तो बढ़ती जाती है। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से, सॉरी भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बाद चौथा है, लेकिन जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। क्या क्या ये बात सत्य है? उत्तर प्रदेश में राज्यसभा में सदस्यों की संख्या तीस है। उत्तर प्रदेश में अभी तक कुल पाँच बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए एक हिंट देता हूँ, इन तीन स्टेटमेंट से एक ही सही है। अब आपको बताना है वो कौन सा सही है। अब आप यहाँ देख के बता सकते हो। तो उत्तर प्रदेश में राज्यसभा में सदस्यों की संख्या तीस नहीं बल्कि इकतीस है, गलत है ये वाला स्टेटमेंट। अभी तक उत्तर प्रदेश में कुल दस बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है। बाकी पहला वाला करेक्ट है, भारत में उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा है और जनसंख्या की दृष्टि से पहला है। तो चूँकि तीसरा गलत, दूसरा गलत, पहला गलत, तीसरा गलत, दूसरा गलत, तो पहला ही सही है केवल। तो लोकसभा में सदस्यों की संख्या उत्तर प्रदेश में सीटें कितनी? अस्सी। राज्यसभा की सीटें हैं इकतीस, याद रखना, तीस नहीं। और उत्तर प्रदेश में अभी तक कुल दस बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया, दस बार, ना कि पाँच बार या सात बार, ठीक है। एग्जैक्ट नंबर है, सीधे सीधे याद रहेगा। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश में स्वतंत्रता के बाद प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? यूपी के पहले प्रधानमंत्री तो गोविंद बल्लभ पंत बनाए गए थे, तो इनको तो हटा दीजिए। हृदय नारायण दीक्षित तो वर्तमान स्थिति है, चंद्रभाल ये राज्यसभा में, ये लोकसभा में, विधानसभा में सॉरी। तो राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे स्वतंत्र उत्तर प्रदेश के, ठीक है। तो कुछ देख लीजिए, जैसे कि उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री, सॉरी प्रधानमंत्री बोल दिया क्या, प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत, और राज्य एवं देश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, इनका नाम याद रखना सुचेता कृपलानी, ठीक है। भारत और किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनने वाली महिला का नाम क्या है? सुचेता कृपलानी। सर्वाधिक मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में सुश्री मायावती जी चार बार, और राज्य की प्रथम और राज्य एवं देश की प्रथम महिला राज्यपाल वो हैं सरोजनी नायडू। स्वतंत्रता के बाद प्रथम विधानसभा अध्यक्ष उनका नाम क्या है? राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। और स्वतंत्रता के बाद ही प्रथम विधान परिषद सभापति हैं, ठीक है, चंद्रभाल, ठीक है, विधान परिषद है, ठीक है, राज्यसभा तो सेंट्रल में होती है, विधानसभा और विधान परिषद। चंद्रभाल विधान परिषद सभापति और विधानसभा अध्यक्ष राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, आपको पता होगा, और इनको शपथ दिलाई है राज्यपाल राम नाईक ने। और वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष या स्पीकर भी याद रखिएगा कौन है? हृदय नारायण दीक्षित। बीस प्रश्न ऐड किए हैं इसमें हमने। क्वेश्चन नंबर एट अठारह पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर यमुना नदी के किनारे नहीं बसा है? यमुना नदी के किनारे बसा है मथुरा, यमुना नदी के किनारे बसा है इलाहाबाद, बागपत भी, जौनपुर नहीं है क्योंकि जौनपुर है गोमती नदी के किनारे। तो देखिए लखनऊ, जौनपुर और सुल्तानपुर ये गोमती नदी के किनारे बसे उत्तर प्रदेश के नगर हैं। बाकी यमुना नदी के किनारे बसे उत्तर प्रदेश के नगरों की बात करें तो बागपत, मथुरा, प्रयागराज, वृंदावन, आगरा, बटेश्वर, इटावा, हमीरपुर, कौशाम्बी। ठीक है, ये बोल्ड क्या है क्योंकि ऊपर दे रखा है ऑप्शंस में। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ अग्रसर होते हैं। निम्नलिखित पर विचार करना है, झीलें और उनसे संबंधित जिले। फुलहर झील पीलीभीत में है क्या? औंधी ताल वाराणसी में है क्या? रामगढ़ ताल गोरखपुर में है क्या? बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए फुलहर झील तो सही है, पीलीभीत जिले में है। औंधी ताल वाराणसी में ये भी सही है। रामगढ़ ताल गोरखपुर में। तो सारे के सारे सही हो गए, तो सही मिलाना है, ठीक है, डी ही है इसका आंसर, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी का मिलान सही है। क्वेश्चन नंबर बीस पर आ जाइए। निम्नलिखित पर विचार करेंगे एक बार फिर से। इस बार ताप विद्युत गृह हैं और जिले। दादरी ताप विद्युत परियोजना गौतम बुद्ध नगर लिखा है, औरैया ताप विद्युत केंद्र औरैया लिखा है और सिंगरौली ताप विद्युत केंद्र सिद्धार्थ नगर लिखा है। बताइए कौन सा, बताइए कौन सा इसमें स्टेटमेंट जो है वो सही है। देखिए दादरी ताप विद्युत परियोजना गौतम बुद्ध नगर में है, औरैया ताप विद्युत केंद्र औरैया में है, ये भी सही है, ठीक है। सिंगरौली ताप विद्युत केंद्र सिद्धार्थ नगर में नहीं है, ठीक है, ये गलत है तीसरा वाला स्टेटमेंट। सिंगरौली ताप विद्युत केंद्र उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में है। तो थर्ड से दो एलिमिनेट हो जाएंगे, जहाँ जहाँ थर्ड है वो नहीं होगा, क्योंकि पहला दूसरा भी सही है तो ये नहीं होगा, पहला और दूसरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
तो यह है कुछ ताप विद्युत केंद्र और वो जिस जिले में है वो जिला, जैसे कि सिंगरौली ताप विद्युत केंद्र सोनभद्र में है, ना कि सिद्धार्थनगर में। औरैया ताप विद्युत केंद्र औरैया में है। आंवला ताप विद्युत परियोजना बरेली की हो गई। रिहंद ताप विद्युत केंद्र सोनभद्र जिले में ही। ऊंचाहार ताप विद्युत परियोजना है वो है रायबरेली में, और टांडा ताप विद्युत परियोजना है अंबेडकर नगर में। दादरी ताप विद्युत परियोजना है वो है गौतम बुद्ध नगर में। देखिए जो औरैया है, आंवला है और दादरी, ये जो है गैस आधारित संयंत्र, याद रखिएगा।